दोस्तों TVS कंपनी को बहुत दिनों से वो मुकाम वो टार्गेट एचीव नहीं होड़ा था कम्यूटर बाइक सेगमेंट में जो वो लोग चाहते थे लेकिन जब से TVS Radeon आया हुआ है तब से TVS को वो एक sales figure मिल रहा है और वो achievement भी मिल रहा है जो बहुत दिनों से उन लोगों को चाहिए था और TVS Radeon हर तरह से एक ideal commuter bike है अगर इंडिया की background में देखा जाये तो और दोस्तो आज मैं आप लोगो TVS Radeon 110 BS6 2020 model का chrome black edition का एक review दूँगा हाला कि दोस्तो मैंने पहले भी Radeon का दो color का review बना चुका हूँ तो आप जाके मेरे channel में all videos section में जाके देख सकते हैं नमस्कार दोस्तो welcome to another brand new episode of the Bengal Rider YouTube channel and मैं हूँ आपका दोस्त ओरिजित दोस्तो मैं यह वीडियो बना रहा हूँ शूप TVS अंदूल हावरा में जिनके showroom के contact details आपको description box में मिलेगा तो आप चाहे तो वहापे contact कर सकते हैं अगर आप हावरा या कोलकाता से है तो आप गारी प्रोम ब्लैक एडिशन में आपको कुछ extra styling के touches भी देखने को मिल जाएगा अब अगर 110 cc segment को देखे इंडिया में तो प्लाटिना एजगेर, पैशन प्रो और इसी के साथ साथ CT 110, Levo, Dream Series जैसे बहुत सारे bikes हैं जिनके साथ Radeon को मुकाबला करना पड़ता है तो यह जो segment ही अगर हम यहाँ पे changes की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले हम engine की बात कर लेते हैं, engine जो पहले carburetor setup में आता था अभी यह fuel injection बन चुक है यानि की ETFI, Eco Thrust Fi Technology अभी इसमें TVS द्वारा दिया गया है, अब TVS क्लेम करता है कि इसमें आपको 15% जादा mileage मिलेगा, पावर में बस थ 7Nm Torque मिलेगा at 4500RPM, Torque बिल्कुल पहले जैसा ही है, exhaust pipe पर आप देख पाएंगे extra catalytic converter और उसके साथ साथ O2 यानि की oxygen sensor की pipe आपको देखने को मिल जाएगा, और engine पहले जैसा ही single cylinder air cool 110cc का Duralife feature का engine है, जिसमें आप देख पाएंगे की carburetor setup को हटा के अभी जैसे की मैंने बा देख पाएंगे दोस्तों कि यहाँ पर chrome touches दिये गए है chrome black edition में और इसमें आपको self और kickstart दोनों ही मिलेगा, 4 gear का setup मिलेगा, heel and to gear shifter के साथ साथ, दोनों ही तरफ आपको chrome touches मिलेंगे side में और उपर आप देख पाएंगे दोस्तों कि एक tank cover साई यहाँ पर, यह chrome black edition में खास क देख पाएंगे कि engine malfunction light अभ यहाँ पर add कर दिया गया है, वैसे meter console बिल्कुल ही सेम है और यह जो engine malfunction light है, यह fi system में या फिर कोई भी sensor में अगर कोई भी problem होगा, तो यह आपको blink कड़के notice कराता रहेगा, तो इसके अलावा और यहाँ पर कोई भी changes नहीं, around 8000 रुपे का यहा अगे कि अगर हम headlamp की बात कर तो DRLs के साथ इसके halogen headlamps आते हैं और chrome bezels के साथ यह headlamps है, उपर में आपको TVS की 3D emblem देखने को मिल जाएगा, और यहाँ पे almost flexible turn indicators देखने को मिल जाता है, जिसके quality मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, और यह DRLs जो है दोस्तों यह basically दिन क समय पर battery की बचत करने में काफी मदद करता है, आपको LED DRLs के साथ headlamp मिल जाता है, TVS की 3D emblem मिल जाएगा, ब्लैक कलर की यहाँ पे काफी बढ़िया सा windshield लग कराता है, और मुझे लगा है कि Radeon का जो build quality है, यह काफी अच्छा है, chrome touches यहाँ पे आपको बहुत सारी जगवा पर देखने को मिल जाएगा, और दोस्तों आप देख पाएंगे कि इस edition में आपको यह round shaped, retro looking, fully chrome mirrors मिल जाता है, और Radeon के 3 models आता है, base एक model आता है, उसके ऊपर का एक drum brake model आता है, और एक disc model आता है, फिलाल आप बीच के model देख रहे हैं, और इसमें आपको metal coated brake or clutch levers मिल है, headlamp की एक अलग सा switch मिल जाता है, DRLs और headlamp के बीच में toggle करने के लिए, switch gear quality बहुत ही अच्छा है, और handlebar position भी बहुत ही comfortable commuter position दिया गया है, meter console को देखे तो car like meter console है, इसमें आपको कोई भी digital नहीं है, fully analog setup है, speedometer, odometer, telltale lights, fuel indication, eco power indicator आपको इसमें मिल जाएगा, car की dashboard की meter की जासा इसका design दिया गया है, पीछे भी आपको bulb setup ही मिलता है, lights पर और पीछे भी वही semi flexible, या फिर almost flexible, clear lens turn indicators आते है, तोस्तों यहाँ पे around 10 liters का petrol tank दिया गया है, और आप देख पाएंगे उपर की जो covering है, यह देखने में बहुत ही खास एक look दे देता है, और side की तरफ अगर देखें तो side में आपको rubber paddings मिल जाएगा, side में काफी curve यहाँ पर जो petrol tank ही है, दिया गया है, TVS की आपको यहाँ पर 3D emblem देखने को मिल जाएगा, और better thigh grip के लिए यह जो rubber pads है, tank pads यह बहुत ही मदद करता है, जैसे कि Royal Infilt के गाडियों में आपने देखा होगा पहले, और आता है, और seat यहाँ पर बहुत ही premium quality का है, cushioning मुझे बहुत ही बढ़िया लगा, और seat आप देख सकेंगे, super comfortable, बिल्कुल ही commuter friendly seats यहाँ पर दिये गया है, side में भी आपको Radeon का 3D emblem और कुछ body stickering आप देख पाएंगे, दोस्ते यहाँ पर पीछे की तरफ एक luggage हुक already pre-install मिल जाता था, वही एक steel का career लगाया गया है, और उपर भी आपको एक pad मिल जाता है, ताकि जादा से जादा सामान आप इस पर load कर सके, और यह single cradle tubular frame पर बनी है, जो की खास करके आपको fully commuter bikes में ही मिलता है, wheelbase 1265 mm है, और अगर हम बात करें तो से यहाँ पर top speed की, तो top speed और FI आने के वज़े से बहुती बढ़िया सा आपको इसके अंदर मिल जागा, तो आप चारो तरफ से इस गारी को देख लीजिए, इंजिन कमपार्टमेंट में आपको golden color के finish, जैसे के आप देख सकोंगे, आपको यहाँ पे मिल जाता है, heel and to gear shifter है, आगे की दरफ आपको इसका सारी गार्ड है, टायर्स पर आते हैं दोस्तों तो आपको 18-inch के tubeless tires दोनों ही तरफ मिलता है, और आपको drum brakes आता है दोनों ही तरफ, इसमें disc brake option भी आता है, तो अगर आप special edition लेते है, तो इसमें 240 mm का आगे की तरफ disc brake आएगा, अला कि यहाँ पे आगे की तरफ 130 mm का drum brake आता है with SBT, यानि की Sink Braking Technology, आगे की तरफ 278 और पीछे की तरफ 38 साइस के tires आते है, 18-inch diameter वाले यह टायर है, टीवेस के तरफ से यह टायर दिये गए है, पीछे की टायर में आप देख लीजे, आफ रोड ट्रेड पैटन यहाँ पे बना हुआ है, और पीछे की जो drum brake है, इसका साइज है 110 mm, तो ब्रेकिंग के मामले में भी काफी यहाँ पे अच्छा खासा ब्रेकिंग सेटप दिया गया है, आप यहाँ पे दोस्तों इसका जो exhaust यह देख लीजे, फुली यहाँ पे chrome type exhaust है, और chrome यहाँ पे इसके ऊपर covering दिया गया है, दो फुट होल यहाँ पे एक आप देख लीजे पीछे की तरफ और एक आगे राइडर की तरफ, तो छोटे-छोटे डीटेल में भी TVS ने धियान रखा है, जो कि मुझे रेडियोन में बहुत ही अच्छी लगा है, और आप देख पाएंगे दोस्तों पूरे गारी को, जैसे कि मैंने आपको देखाय गारी बहुत ही अच्छा है, और अगर आप कम्यूटर सेग्मेंट में गारी लेना चाहते है, हर रोस राइडिंग के लिए, इंडियन कंडिशन में, फैमिली राइडिंग के लिए, तो रेडियोन आप लोग के लिए एक बहुत ही बढ़िया डील बन सकता है, तो अगर हम यह लगभाग 62,000 से लेकर 68,000 के बीच है, एक स्टोरूम प्राइस कोलकाता, और अगर आप पूरे इसके जो डीटेल्स जानना चाहते है, तो आप डेस्क्रिप्शन में दिये हुए नंबर पर कॉल कीचे, बहुत सारे जो कलर्स है, कलर्स भी आपको रेडियोन के अंदर मि झाल